आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि नरक का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले नरक का अर्थ समझते हैं। नरक का अर्थ होता है पाताल या दुखद स्थान, यानी कि ऐसा माना जाता है कि जो व्यक्ति बुरे कर्म करता है, जीवन में बुरे काम करता है, मृत्यु के बाद उसकी आत्मा को नरक में भेजा जाता है और वहाँ उसे बहुत कष्ट होते हैं। इसके अलावा कई बार जो कोई बहुत दुखद जगह होती है या जहाँ पर जिस जगह पर बहुत कष्ट होते हैं तो उस जगह को भी नरक की उपमा दी जाती है, यानी कि उसको भी नरक समझा जाता है, यानी कि बहुत दुखद स्थान। तो नरक का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होता है स्वर्ग, और स्वर्ग का अर्थ होता है जन्नत, परलोक या सुखद स्थान। यानी कि एक तो ऐसा माना जाता है कि कोई व्यक्ति जब बहुत अच्छे कर्म करता है तो मृत्यु के बाद उसको स्वर्गलोक की प्राप्ति होती है, यानी कि वो स्वर्गलोक में जाता है और वहाँ पर उसकी आत्मा जो है सुख से निवास करती है। और इसके अलावा कोई बहुत ही ऐसी सुखद जगह है जहाँ जाकर बहुत अच्छा लगता है तो उसको भी कई बार हम स्वर्ग कहते हैं। तो आइए अब हम नरक और स्वर्ग को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप कह सकते हैं कि बुरे कर्मों का फल नरक में मिलता है, या फिर आप कह सकते हैं कि नरक की कल्पना ने उसे डराया, या फिर आप कह सकते हैं कि ऐसा माना जाता है कि अच्छे कर्म करने वालों को स्वर्ग प्राप्त होता है।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।